हाथ में हुनर हो तो करिश्मा दिखाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता कुछ ऐसा ही हुनर दिखाया है एक बेमिसाल कारिगर ने जिसने तयार कर दी है पानी से चलने वाली एक कार कमाल के कारिगर का निया कारनामा सूरत से निकली पानी से चलने वाली कार लेकिन इसके बावजूर वो कर डाला जिस पर अब वैग्यानिक भी हैरान है इस शक्स के पास है पानी को पेकोल बनाने की तकर इस शक्स ने पानी से चला दी है कार सूरत के कतारगाओं एलाके में मोटर गराज चलाने वाले पुर्श्वत्तम फिपलानी ने पानी से कार गड़ाने का फॉर्मूला तयार करके लोगों को हैरत में डाल दिया है इनके इस नए अविश्कार ने लोगों को चौंका दिया है जी हाँ सूरत की सड़कों पर फर्राटा भरती ये कार कोई आम नहीं है ये कार पेट्रोल डीजल या सीनजी से नहीं बलकि पानी से चल रही है जो कि एक लीटर पानी से सत्तर किलो मिटर तक चलती है पीने के पानी के अलावा समुद्र के पानी में ज्यादा माइलेश देती है ये और इससे निकलने वाले धुए से प्रदूशन भी नहीं फैलता यानि आम के आम और गुठनियों के दाम और इससे पेटरोल के बढ़ते दामों से उकता चुके लोगों को भी राहत मिल चुकी है हलांकि पानी से चलने वाली इस कार में पहले हाइडरोजन किट बैठानी पड़ती है जिसके चलते ये कार पानी से चलती है लिहाजा आप पुर्शोत्तम ने इसकी पेटेंट बना कर मंजूरी के लिए राज्य सरकार और केंदर सरकार को परिक्षन के लिए भेज दिया है और अगर इससे अनुमती मिल गई तो ये देश के सड़तों पर फर्राटे भर सकेगी बेरहाल पानी से चलने वाली इसकार से पेटरोल और डिजल की हपत तो कम होगी ही जिसकी वज़े से लोगों को महगाई के बोज से काफी हद तक छुटकारा मिलेगा इस समय सूरत से कृतिश पटे